हलो जी कैसे हैं आप असक करती हूं बढ़िया होँगे स्वस्त होंगे चल एंदुंद intelligence आप ने थम्नेल में देख लिया होगा कि आ मैं आपको क्या बताने वाले हूँ टमाटर और शैद के साथ मैं एक जी जो रैड करिया है तो प्लीज वीडियो को पूरा देखें और जिसके इस्तेमाल से आपकी स्किन एकदम ग्लासी स्किन लगने वाली है आपके चैरे के दाग दब्बे लाज ओपन पोर्ष की समस्या जा आज का मैजिकल फेस्पैक एक बुष्टर डोज है फ्रेंट्स आपकी स्किन के लिए इसे जरूर इस्तेमाल करिएगा चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना मैं बताती हूँ इसे कैसे बनाना है सही जानकारी के लिए फ्रेंट्स प्लीज वीडियो को पूरा देखा करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और फ्रेंट्स इसे बनाने के लिए मैं लूंगिया पर एक टमाटर और मैं इसे कद्दुकस कर लूंगी ताकि हम इसका रश निकाल सकें और इसे इसे इस्तेमाल कर सकें फ्रेंट्स प्लीज वीडियो को स्किप ना करें क्योंकि जब तक आप हर चीज के गुन नहीं जानेंगे उनके बेनिफिट नहीं जानेंगे अपनी स्किन के लिए तो उन्हें अच्छे से कैसे इस्तिमाल कर पाएंगे और कैसे उनका उसका लाब उठा पाएंगे तो अच्छे से इनके पहले बेनिफिट देखे फिर इन्हें यूज तब भी आपको लाब होगा फ्रेंस ट्रमाटर के फादे बताती हूँ आपको ट्रमाटर सेहत के साथ साथ इसकीन के लिए भी बहुत ज़दे बेनिफीशल है ट्रमाटर में बहुत सारे पुस्षक तत्व होते हैं जैसे विटामिन C, पोडेशन, विटामिन A, विटामिन B और भाव को तो कि होगा बहुत करते हैं जो इसकीन को निखारता है में इसकीन को सुंदर बनाने में यह सेकम करता तक भी घर एक गंगी को बाहर निकालता है और लाज ओपन पोर्स को मीनिवाइज करता है डाड़ स्किन को अठाता है जिसे ब्लैकेट्स भी साफ होते हैं इसकिन से काला पन टैनिंग पिंग्मन्टेशन जैसी से मश्यों खतम करता है जूर्यों को भी कम करता है और फ्रेंश टमाटर चाहरे के पिंपल, पिंपल के निशान इन्हें आटाने में भी वह थाल्प करता है चैरे को साब करता है चैरे की स्किन की टोन को लाइट करता है एक चमक निखार लाता है और इसके बाद लोंगी मैं आपर आधा निम्बू आधा निम्बू काटकर एक चमक इसका रस लोंगी उसे काले निशानों जाहियाओं जुर्याओं इन सब को खतम करता है और फ्रेंड्स नीम्बू कभी भी हमें खाली नहीं लगाना चाहिए इसे हमें किसी चीज के साथ एड़ करके लगाना चाहिए तब इसे हमें इसके फाइजे दुगने मिलेंगे इसकिन को एकड़म किलियर बनाता है, ब्राइट बनाता है और फ्रेंड्स खोई हुई चमक को वापस लाता है नीम्बू नीम्बू ही अमारी जैसे चाहिँ जाहियां होती है पिग्मन्टेशन ब्लाज में कट्टा होता है उसे भी खतम करने में अलप करता है इसकिन को के लिए भी प्रेंट्स एक भी सव्थ के लिए ये स्किन में नमी देता है इस किन पर दाग दब्वोए ऑधय्ल करता है इन्य भी अटाने में हंध करता है ओपन जब उसे भी खतम करता है इसकिन बर से बशेiders प्रेंड्स आगे मैं बताऊंगे आपको इसे कैसे लगाना है और कैसे उतारना है कैसे धोना है तो प्लीज वीडियो में बने रहें अच्छी तरह से वीडियो को देखें तब यह अच्छे से लाब उठा पाएंगे और फ्रेंड्स यह तीनों चीजी मिलकर आपके चैरे की जितने भी समश्चा है लाग दब्बो की है लार्ज ओपन पोर्स की है जो स्किन के रोमचिद्र होते हैं न वो ज़्यादा खुल जाते हैं जिससे चैरा भद्धा लगने लगता है फिर उन्हीं की वज़े से वाइट ब्लैकेट्स की समश्चा बनती है और फ्रेंड्स यह फेश पैक उन्लाज ओपन पोर्स को मिनिमाईज करेगा इसकिन को टाइट करेगा और अगर जाहिये हुई है या पिमपल के निशान है उन्हें भी यह पैक जड़ से खतम करेगा और मिक्स करने के बाद आप इसे अपन पानी से नहीं धोना है वो मैं आपको बताती हूँ अभी तो वीडियो को पूरा देखे फ्रेंड्स बिल्कुल नैचुरल फेस पैक है बिल्कुल प्राकरतिक चीज है और यह आपकी स्किन पर प्राकरतिक तरीके से काम करेगी आपकी स्किन की सारी प्रोब्लम को जड़ से करने वाला है आपकी स्किन एकदम नरम मुलायम चिकनी गोरी निखरी हो जाएगी एकदम गलास स्किन हो जाएगी आपकी बहुत अच्छा फेस पैक है सब पूचेंगे आप क्या लगा रहे हो फ्रंस विश्वास मानिए बहुत दिनों से मैं इसे यूज कर रही हूं तो करिएगा खूब अच्छी तरह से और उसके बाद नोर्मल पानी से आप अपना चैरा दो लेना और फ्रेंड्स ध्यान लगिए इसे यूज करने के बाद में आप को भी साबून या फेस वोस मत यूज करिएगा और इसके बाद मैं आपको हैंड वोस करके दिखा रही हूं आपका चैरा भी देखें ऐसा ही, खिला-किला, बिल्कुल, ब्रायर्ट आपकी स्किन होजाएगी, ग्लास स्किन हो जाएगी फ्रेंड्स यह आपकी स्किन की समच्चा को खतम करने के साथ-साथ आपकी डल सी, बुजी सी स्कीन को मुलायम चिकनी बनाएगा, आपकी स्कीन के डाग कोपलेशन को ब्राइट बनाएगा, और तभी बनेगी आपकी ग्लासी स्कीन, फ्रेंट्स बहुत अच्छा फेस्पैक है, विश्वास मानिए, ओल स्कीन टाइप है, बस जिनकी थोड़ी से पैंस टेस्ट करके लगाए, बाकी यह सब के लिए है, बहुत ही अच्छी देशी चीज है, प्राकरतिक चीज है, आपकी स्कीन की प्रोब्लम पर जड़ो विवार करेगा, जड़ो से उन्हें खतम करेगा, आपकी स्कीन हमेशा के लिए बहुत ही प्यारी ग्लोइंग हो जा झालaled अपकी प्यारी अच्छी चे खतम करेगा इंका